दोस्तों, कहते हैं कि जहाँ पर गणेश जी की रोजाना पूजा अर्चना होती है, वहाँ पर रिद्धि सिद्धि और शुभ लाभ का वास होता है। ऐसे स्थान पर अमंगलकारी घटनाएं और दुख दरिद्रता कभी नहीं आती है। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार सुपारी को गणेश जी का प्रतीक रूप माना जाता है। जब कभी पूजा में गणेश जी की प्रतिमा नहीं होती है तो उनकी जगह सुपारी को रखा जाता है। इसलिए आज हम आपको संकष्टी चतुर्थी के दिन सुपारी से किए जाने वाले कुछ चमत्कारी उपाय बताने जा रही हूँ, जिन्हें करके आप अपनी सोई किस्मत चमका सकते हैं और आपके भाग्य में भी वृद्धि होगी, साथ ही धन लाभ भी होगा। दोस्तों, पूजा की सुपारी पूर्ण एवं अखंडित होती है, इसीलिए जब आप संकष्टी चतुर्थी के दिन पूजा करें तो गौरी गणेश का रूप मानकर एक सुपारी अवश्य रखें और उस पर जनेऊ चढ़ा दें। पूजा करने के बाद इस सुपारी को आप तिजोरी में रख दें, क्योंकि कहा जाता है जहाँ गणेश जी होते हैं वहीं पर लक्ष्मी निवास करती हैं। ऐसा करने से आपके घर में स्थायी लक्ष्मी का वास बना रहेगा। दोस्तों, अगर आपका कोई काम कई दिनों से रुका हुआ हो और वह पूरा ना हो रहा हो तो आप संकष्टी चतुर्थी के दिन दाईं ओर मुड़ी हुई सूंड वाले गणेश जी के चित्र के सामने पांच सुपारी और पांच लौंग चढ़ा दें। फिर जब आप कहीं काम पर जाएं तो उसमें से एक लौंग और एक सुपारी अपने पास रख लें। काम के समय लौंग को आप अपने मुंह में रख लें और उसे चूसते रहें। इस दौरान आप मन में जय गणेश काटो क्लेश नाम का जाप करते रहें और घर आने के बाद उस सुपारी को आप वापस से गणेश जी की फ़ोटो के सामने रख दें। इस उपाय से आपका हर कार्य सफल होगा और आपको जीवन में सफलता मिलेगी। दोस्तों, अगर घर में बहुत ज़्यादा निगेटिविटी है तो आप इस उपाय को कर सकते हैं। इसके लिए पूजा स्थल पर एक सुपारी और एक तांबे के लोटे में गंगा जल भर कर रखें। ऐसा करने से घर में सकारात्मकता आएगी और घर में सुख शांति भी बनी रहेगी। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो कमेंट में जय माँ लक्ष्मी या जय माता दी जरूर लिखें। वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।